दोस्तों, आप लोग में एक छोटा सा गलती है। क्या गलती है? जैसे कि आप लोग जब मैं वीडियो अपलोड करता हूँ तो जिससे रिगार्डिंग आप कमेंट करते हैं वो चीज़ ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोड हो चुका है, तो उस चीज़ को आप जा करके विजिट करके मेरा वीडियो में आ, विजिट करके आप देख सकते हैं और उसके रिगार्डिंग जानकारी ले सकते हैं। लेकिन आप लोग वीडियो नहीं देखते हैं, एक ही वीडियो देखेंगे, जो आपके मन सब में सवाल रहेगा उससे रिगार्डिंग आप कमेंट कर देंगे। लेकिन मेरा जो चैनल पे वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुका है उसको आप जा करके वीडियो देखिए, मैं हर सवाल का जवाब आपको अपने वीडियो में दे चुका हूँ। लेकिन फिर भी आज मैं इस वीडियो में टोटल जितना TCO का जितना प्रोसेस होता है, इंटरव्यू से लेकर के कब इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू कब होने वाला है, कैसे होने वाला है, इंटरव्यू में क्वेश्चन में क्या-क्या पूछा जाता है, बहुत ही इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट चीज़ बताने वाले हैं। आपका TCO का सैलरी क्या होने वाला है, TCO के बाद जब आप पीसीओ होंगे तब सैलरी क्या रहेगा, पीसीओ के बाद सीओ होंगे तब क्या सैलरी रहेगा, प्रमोशन कितने दिन में हो जाते हैं, सभी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। बने रहेगा हमारे वीडियो में, वीडियो लास्ट तक देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, दोस्तों के पास शेयर कर दीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों, एक एक पॉइंट के बारे में जानते हैं। पहला पॉइंट मेरा ये रहेगा कि इसका इंटरव्यू जो है कैसे होता है, कैसे किस प्रकार से इसमें जा कर के इंटरव्यू हम दे पाएंगे। तो आपको बता दूं कि इंटरव्यू देने के लिए सबसे पहले आपको नज़दीकी ब्रांच ढूंढना पड़ेगा। नज़दीकी ब्रांच जहां होगा Utkarsh small finance bank का, वहां पे आपको जाना है। जाने के बाद से आपको ब्रांच मैनेजर हो, सीओ हो, सीएसओ हो, किसी से आपको सिर्फ पूछ लेना है कि इसका जो डिविजनल ऑफिस है कहाँ पे है। उस डिविजनल ऑफिस में आपको जाना है फर्स्ट शनिवार या थर्ड शनिवार। महीने में दो बार सीओ का इंटरव्यू होता है। सीओ का रेगुलर महीना में दो बार होता है, आ, फर्स्ट शनिवार और थर्ड शनिवार। इस दो शनिवार को आप किसी भी एक शनिवार को जाइए, इंटरव्यू दीजिए। इंटरव्यू में सबसे पहले नौ बजे से पहले आपको वहाँ पे प्रेजेंट रहना पड़ेगा। साथ में ड्राइविंग लाइसेंस लेकर के, रिज्यूम लेकर के, पूरा document, marksheet, Aadhaar card, PAN card, passbook सब कुछ लेकर के वहाँ पे प्रेजेंट रहना पड़ेगा। उसके बाद से जब आपका इंटरव्यू में एंट्री होगा तब पूरा प्रोफेशनल तरीका से रहना चाहिए। बाल बिल्कुल क्लीन और दाढ़ी सेट, Formal shoes, formal pant, formal shirt, हर चीज़ फॉर्मल होना चाहिए। उसके बाद से जाइएगा इंटरव्यू में, एंट्री मारिएगा, हर चीज़ का क्वेश्चन का जवाब जो इंटरव्यू लेंगे उनको सहूलियत से आपको जवाब देना है। जवाब देने के बाद से आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। जब सिलेक्शन हो जाएगा उसके बाद से आप जाइएगा ट्रेनिंग में। ट्रेनिंग के बाद से आपको पाँच दिन के लिए ट्रेनिंग होता है और ट्रेनिंग सेंटर पे भी जाना पड़ता है। ये सब प्रोसेस होने के बाद से आपका ज्वाइनिंग लेटर मिलता है। ज्वाइनिंग लेटर जब आपको मिल जाएगा तो आपको तीन महीने तक टीसीओ के पोस्ट पर रहना पड़ता है। तीन महीने के प्रमोशन, तीन महीने के टीसीओ के समाप्त होने के बाद से प्रमोशन जब आपका होता है तब जा कर के आप पीसीओ बनते हैं और उसके बाद से सीओ बनते हैं। तो इसका जो टीसीओ का जो सैलरी होता है, आपका बेसिक सैलरी सात हज़ार रुपया मात्र मिलता है और उसमें इंसेंटिव मिलता है। क्योंकि फर्स्ट में जब आप काम करेंगे तो ऐसा नहीं है कि तीन महीने आप टीसीओ हैं तो आपको इंसेंटिव नहीं मिलने वाला है, आपका इंसेंटिव भी मिलेगा। प्लस में जितना काम करेंगे, जिस प्रकार से काम करेंगे उसका हर चीज़ का पैसा मिलेगा। फ्यूल का भी पैसा मिलने वाला है आपको, हर चीज़ का पैसा मिलने वाला है। प्लस में सैलरी जो बेसिक सैलरी आपका रहेगा मात्र सात हज़ार। उसके बाद से जब आपका प्रमोशन हो जाएगा तो आपका नौ हज़ार, दस हज़ार, बारह हज़ार बेसिक सैलरी रहेगा और उसमें प्लस में अब भर्ती कराए हैं ग्रेजुएशन लेवल पे तो उसमें दो हज़ार रुपया एक्स्ट्रा करके उसमें ऐड करके मिलेगा। तो Utkarsh small finance Bank में टीसीओ का जो बेनिफिट्स है, इतना बेनिफिट्स आपको मिलने वाला है और इतना बेनिफिट्स का आप लाभ उठा सकते हैं। आज बहुत ही सिंपल है, आप जा करके इंटरव्यू दे करके अपना ज्वाइनिंग करा करा सकते हैं। मैं जो प्रोसेस बताया हूँ उसी प्रकार से आपको भर्ती हो सकता है। अब बात कर लेते हैं कि बहुत सारे मेरे दोस्त थे जो कि कमेंट कर रहे थे कि टीसीओ का काम क्या होता है। तो टीसीओ का जो काम है वो उसका फील्ड ऑफिसर का काम होता है। तो फील्ड ऑफिसर में जैसे कि आपको जो लोन पहले से प्रोवाइड हो चुका है, जो दूसरा सीओ लोन डिस्पर्स करा चुका है, उस आपको एक दिन में एक या दो सेंटर दिया जाएगा मीटिंग करने के लिए। उस सेंटर पे जा कर के आपको मीटिंग करना है। मीटिंग करके आपको ब्रांच में आ जाना है टाइम से, और जिस सेंटर पे आप जा रहे हैं उस टाइम उस सेंटर पे तो आपको आ, किसी को ना किसी को एडिंग करना रहेगा या किसी को एक लोन समाप्त होने वाला है, दूसरा लोन वो लेने वाला होगा, तो उसका जो डिस्पर्स है आप करा सकते हैं, तो उसका इंसेंटिव जो मिलेगा आपको मिलेगा। तो लोन बंटवाने का भी काम और कलेक्शन करने का काम सिर्फ सीओ का इतना ही काम होता है। और इससे रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी और जानकारी हो, मन में डाउट हो, तो इसी वीडियो में कमेंट कर दीजिए और इतना दोस्तों को पास शेयर कर दीजिए कि ये वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा व्यू आ जाए। और आप लोग से एक और बात बताना है, जैसे कि इसके बारे में पूरा TCO के बारे में पूरा फुल डिटेल्स दे चुका हूँ इस वीडियो में। उसी प्रकार से मैं अगला वीडियो सीएसओ के लिए लेकर के आऊँगा और उसमें ज्वाइनिंग से लेकर के इंटरव्यू से लेकर के सैलरी हर चीज़ के बारे में इसके बारे में बताने वाले हैं। तो अगला वीडियो देखना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। जय।